लोकसभा चुनाव 2024 से पहले विपक्षी दल एकजुट हो चुके हैं ताकि वो PM Modi के सामने अपना अस्तित्व बचा सकें। हालांकि एकजुट होने के बाद भी विपक्ष की मुश्किलें कम होती नहीं दिख रही है। एकजुट होने के बाद भी तमाम सर्वे में विपक्ष की हार दिख रही है। वहीं एकजुट होने के बाद भी विपक्षी दल एक दूसरे की पोल खोलने में लगे हुए हैं। तस्वीर में तो विपक्षी दल हम साथ साथ है जैसे नजर आते हैं, लेकिन हर दिन एक दूसरे पर निशाना साध कर ये पूछ रहे हैं कि हम आपके हैं कौन। विपक्षी गठबंधन बनने के बाद भी Congress के नेता Kejriwal की पार्टी को एक्सपोज करने में लगे हुए हैं। Congress के वरिष्ठ नेता Sandeep Dixit लगातार Congress पर निशाना साध रहे हैं और Congress आलाकमान उन पर कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। वहीं दिल्ली Congress भी Kejriwal पर निशाना साध रही है। एक बार फिर Congress ने Kejriwal एंड कंपनी पर बड़ा खुलासा कर सबको हैरान कर दिया है। वहीं इसके अलावा विपक्षी गठबंधन के बारे में भी बात करेंगे इस खबर में। पहले देखिए कैसे PM Modi के सामने विपक्षी गठबंधन ने तोड़ दिया है दम, फिर बताएंगे Kejriwal के खिलाफ Congress ने क्या खुलासा किया है। इसके अलावा इस खबर में यह भी बताएंगे आपको कि कैसे CBI ने बड़ा एक्शन लेते हुए विपक्ष की नींद उड़ा दी है। तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
2024 को लेकर देश का विश्वास किसके साथ है? प्रधानमंत्री Narendra Modi ने 2024 में फिर से लाल किले से अपनी सरकार के कामकाज का ब्यौरा देने की बात की थी। इससे पहले अविश्वास प्रस्ताव के दौरान संसद में प्रधानमंत्री ने विपक्ष को 2028 में एक और अविश्वास प्रस्ताव लाने की चुनौती दी थी। जुलाई में 26 दलों का India गठबंधन बनने के बाद प्रधानमंत्री के ये बयान उनके आत्मविश्वास को सामने रखते हैं। लेकिन India गठबंधन का दावा है कि जनता अब उनके साथ है। Modi का भरोसा सच साबित होने जा रहा है या India का दावा? ईटीजी रिसर्च के साथ टाइम्स now Navbharat के ताजा सर्वे में आज आपको इन्हीं सवालों के जवाब मिलने जा रहे हैं। सर्वे का सैंपल साइज एक लाख दस हजार छह सौ बासठ है। इसमें से साठ फीसदी सर्वे टेलीफोन्स पर और चालीस फीसदी survey door to door campaign से लिए गए हैं। इस सर्वे को 15 जून से 12 अगस्त के बीच किया गया था। टाइम्स now Navbharat और ईटीजी के ताज़ा सर्वे में सामने आया है कि 2024 में तीसरी बार Modi सरकार की वापसी हो सकती है। विपक्षी गठबंधन India को 160 से 190 सीटें मिलने की उम्मीद है। वहीं सर्वे के अनुसार एनडीए की लोकसभा चुनाव में दो सौ छियानवे से 326 सीटें मिल सकती हैं। इसके अलावा वाईएसआरसीपी को 24-25, बीआरएस को 9-11, बीजेडी को 12-14 और अन्य को 11-14 सीटें मिलने का अनुमान है। यूपी में भी एनडीए काफी शानदार प्रदर्शन करती दिखाई दे रही है। यूपी की 80 सीटों में से एनडीए के खाते में उनहत्तर से तिहत्तर सीटें जा सकती हैं, जबकि विपक्षी गठबंधन के पास 5 में से 9 सीटें आने का अनुमान है। अन्य को 1 से 3 सीटें मिल सकती हैं। आपको बता दें कि ये सबसे ताज़ा सर्वे है जिसमें 15 जून से लेकर 12 अगस्त के बीच किया गया था, यानी कि संसद के मानसून सत्र के खत्म होने के बाद तक के सर्वे के जरिए जनता की राय पूछी गई है। मध्य प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ एनडीए को 24 में से 26 सीटें मिल सकती हैं, जबकि विपक्षी गठबंधन को 3 में से 5 सीटें मिलने का अनुमान है। वहीं राजस्थान की बात करें तो यहाँ भी एनडीए को 20 से 22 सीटें पर जीत मिल सकती है, जबकि विपक्षी गठबंधन के खाते में 2 से 3 सीटें जा सकती हैं।
हरियाणा में एनडीए 6 से 8, विपक्षी गठबंधन India 2 से 4 सीटें जीत सकता है। वहीं पंजाब की बात की जाए तो आम आदमी पार्टी को 4 में से 6 सीटें, Congress को 4 से 6 सीटें, BJP को 2 से 3 और अकाली दल को 1 से 2 सीटें मिल सकती हैं। इसके अलावा दिल्ली में BJP 5 से 6 तो विपक्षी अलायंस 1 से 2 सीट जीत सकता है। तो सर्वे के मुताबिक एकजुट विपक्ष भी प्रधानमंत्री मोदी के सामने नहीं टिक पा रहा और देश के लोगों को अपने लोकप्रिय नेता PM Modi पर ही भरोसा है। सर्वे में साफ दिखाई दे रहा है कि जनता को पता है कि विपक्षी गठबंधन की गांठें तभी तक साथ में हैं जब तक स्वार्थ सिद्धि हो रही है। उसके बाद तू कौन और मैं कौन वाला खेल शुरू हो जाएगा।
एक और जहां Kejriwal साहब Congress के लिए खूब फूल बरसा रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ दिल्ली प्रदेश Congress के नेता लगातार CM Kejriwal साहब के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। Kejriwal साहब को तो उम्मीद है कि Congress उन पर नजरे इनायत डालेगी, लेकिन Congress के लिए मुसीबत का सबब उन्हीं की प्रदेश इकाई बनी हुई है। Congress को समझ ही नहीं आ रहा है कि कैसे समन्वय स्थापित किया जाए। Congress के सामने चुनौती ये है कि कैसे प्रदेश इकाई को संभाले और कैसे विपक्षी एकता को साथ लेकर चले, क्योंकि दोनों में से एक को भी छोड़ेंगे तो Congress के राजनीतिक भविष्य पर भी खतरा मंडरा जाएगा। लेकिन Congress की दिल्ली इकाई ने Kejriwal साहब के खिलाफ उपराज्यपाल को शिकायत दे दी है, जिसके बाद आपकी मुश्किलें बढ़ सकती है। Congress की दिल्ली इकाई के वरिष्ठ नेताओं के एक प्रतिनिधि मंडल ने उपराज्यपाल वीके सक्सेना से मुलाकात की और राष्ट्रीय राजधानी में सभी कृषि भूमि के लिए एक समान सर्किट रेट की व्यवस्था लागू करने का आग्रह किया। पार्टी ने ये आरोप लगाया कि नए सर्कल रेट के पीछे एक साजिश है। बता दें कि गत 7 अगस्त को दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने कृषि भूमि और यमुना बैराज के सटे क्षेत्रों की सर्कल दरों में वृद्धि को मंजूरी दी थी। पहले पूरे दिल्ली में कृषि भूमि पर एक समान सर्कल रेट था और अब उन्हें जिले के आधार पर निर्धारित किया गया है। प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष चौधरी अनिल कुमार, वरिष्ठ नेता देवेंद्र यादव और कुछ अन्य नेताओं ने उपराज्यपाल से मुलाकात की। उन्होंने उपराज्यपाल को सौंपे ज्ञापन में आरोप लगाया है कि अलग-अलग सर्कल दलों के प्रस्ताव से दिल्ली के किसानों में असंतोष पैदा हुआ है। ज्ञापन में कहा गया है कि ये प्रस्ताव सर्कल रेट चर्चा का विषय बन गया है और दिल्ली के किसानों में इसे लेकर असंतोष है। हमारा मानना है कि कृषि भूमि का सर्कल रेट एक समान होना चाहिए। दिल्ली सरकार ने कृषि भूमि को 3 ग्रामीण श्रेणियों, हरित पट्टी, शहरीकृत और ग्रामीण में बांटा है। दक्षिण दिल्ली और नई दिल्ली जिलों में कृषि भूमि का सर्कल रेट 5 करोड़ रुपए प्रति एकड़ तक पहुंच जाएगा। हालांकि प्रस्ताव को अभी उपराज्यपाल की मंजूरी का इंतजार है। Congress नेताओं ने आरोप लगाया है कि नीति किसानों के बजाय आम आदमी पार्टी की राजनीति के हित को ध्यान में रखते हुए तैयार की गई है। तो देखा आपने कैसे Congress लगातार Kejriwal सरकार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए है। पंजाब Congress के नेता भी मान सरकार के खिलाफ लगातार निशाना साध रहे हैं, लेकिन Kejriwal साहब हैं कि वो जिद पर अड़े हैं कि नहीं, मुझे तो गोद में ही बैठना है Congress के। लेकिन Congress है कि आपको लगातार बेइज्जत कर रही है, लेकिन आप है कि मानती ही नहीं।
विपक्षी गठबंधन को बने अभी अधिक समय नहीं हुआ है, लेकिन तलखी ऐसी कि गठबंधन के भविष्य पर ही खतरा पैदा हो गया है। गठबंधन के सभी सहयोगी ऐसे हैं कि सभी के अपने राजनीतिक हित और तमाम विरोधाभास के बाद सभी दल एक दूसरे को Modi की राजनीतिक छवि के आगे विवश होकर गले लगा रहे हैं। लेकिन विपक्षी एकता को सबसे अधिक खतरा दिल्ली और पंजाब में है। यहाँ दो दल जो दोनों ही विपक्षी एकता के घटक दल हैं, वो एक दूसरे के राजनीतिक दुश्मन बने हुए हैं। खासतौर पर Congress का क्षेत्रीय नेतृत्व दिल्ली और पंजाब में जिस तरह के हालात बने हुए हैं, Congress आलाकमान को समझ ही नहीं आ रहा है कि कैसे क्षेत्रीय नेताओं को इस बात के लिए मनाएं कि बिना गठबंधन Congress का अस्तित्व खतरे में हो जाएगा। क्षेत्रीय नेताओं को ये डर है कि अगर ये गठबंधन बना तो उनके राजनीतिक हितों पर खतरा मंडराने लगेगा। तलखी का नया मामला दिल्ली का है। Congress के वरिष्ठ नेता Sandeep Dixit ने एक बार फिर दिल्ली की सत्ताधारी पार्टी पर अविश्वास जाहिर करते हुए नासमझ और भ्रष्टाचारी तक कह दिया है। Sandeep Dixit ने कहा है कि Congress ने ये नहीं कहा है कि हम सातों सीटों पर लड़ेंगे, ये तो नासमझ है आम आदमी पार्टी, तो मैं क्या करूं? अगर वो भाषा नहीं समझती, हिंदी नहीं समझ में आती तो क्या करूं? हम लोगों ने कहा कि हम सातों सीटों पर तैयारी करेंगे। तैयारी तो हर पार्टी करती है, गठबंधन होता है नहीं होता है उस हिसाब से तय करेंगे कि कौन किस सीट पर लड़ेगा। हमारी मीटिंग थी Congress को सशक्त करने के लिए। 2024 का चुनाव था और आगे की बात, हम Congress को बेहतर कैसे कर सकते हैं, अपने वोटर को वापस कैसे ला सकते हैं, दूसरी पार्टियों के वोटर्स पर कैसे प्रभाव डाल सकते हैं। चर्चा में गठबंधन होगा या नहीं होगा इस पर कोई चर्चा नहीं हुई थी। Sandeep Dixit ने आप पर हमला बोलते हुए कहा कि ये कभी दिल्ली के मुद्दों पर विधानसभा में कभी चर्चा नहीं करते हैं। उन्होंने दिल्ली के मुद्दों पर चर्चा कराने की BJP की मांग को सही ठहराते हुए कहा कि ये बात तो BJP की बिल्कुल सही है। उन्होंने सीएम Arvind Kejriwal का बिना नाम लिए कहा कि इस आदमी में हिम्मत नहीं है, आखिर कोई अपनी मुंह पर काली कैसे पोते। Sandeep Dixit ने Kejriwal पर आरोप लगाया है कि वो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के इशारों पर I.N.D.I.A गठबंधन से भागने की तैयारी में जुटे हैं। वहीं ये पूछे जाने पर कि आम आदमी पार्टी ने विपक्षी गठबंधन से अलग होने की धमकी दी है तो Sandeep Dixit ने कहा कि हो सकता है कि उनको वो बहाना मिल गया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि अमित शाह से उन्हें इशारा मिल गया था, इसलिए वो कुछ तो करेंगे। हम सभी सीटों पर तैयारी करेंगे, वो माहौल तैयार कर रहे हैं, अगर भागना होगा तो भाग लेंगे। अमित शाह ने कह दिया कि ये भागेंगे तो वो करेंगे। इसके साथ ही Sandeep Dixit ने आपको लेकर यह भी कहा कि 6-7 सीटें दिल्ली में है जहां वो प्रभाव रखते हैं। 542 सीटों में से वो 1% सीटों पर प्रभाव रखते हैं। तो देखा आपने कैसे विपक्षी गठबंधन में घमासान मचा हुआ है।
विपक्षी गठबंधन की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। देश लोकसभा चुनाव 2024 के मुहाने पर खड़ा है। सभी दल सत्ता की चौखट पार कर सत्ता की कुर्सी तक पहुंचना चाहते हैं। PM Modi जो राष्ट्र काम करते हैं, उनके कामों के आगे विपक्ष अपने आप को बेबस और लाचार महसूस करता है। PM Modi की मजबूत राजनीतिक छवि के सामने विवश होकर विपक्षी दल तमाम विरोधाभास के बाद भी एक साथ आ गए। विपक्षी एकता की पहली बैठक तो आपको याद ही होगी। भले ही पर्दे पर नीतीश कुमार सामने दिख रहे थे, लेकिन पर्दे के पीछे कई दलों को पटना तक लाने में राजद प्रमुख और पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव का बड़ा योगदान रहा है। इस विपक्षी एकता का सच जनता के सामने लाने में PM Modi ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी। PM Modi ने लाल किले के प्राचीर से लेकर आम संबोधन तक में देश की जनता को सचेत किया कि ये भ्रष्टाचारियों का गिरोह है। अब विपक्षी एकता की मुसीबत फिर बढ़ने वाली है, क्योंकि विपक्षी एकता के प्रमुख नेताओं में से एक जो गायों के चारा को लेकर भ्रष्टाचार में आरोपी हैं, उनकी जमानत के खिलाफ CBI ने बड़ा कदम उठा लिया है। दरअसल राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की चारा घोटाले मामले में मुसीबत बढ़ सकती है। CBI ने उनकी जमानत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल कर दी है, जिसे मंजूर कर लिया गया है। शीर्ष अदालत 25 अगस्त को इस पर सुनवाई करेगी। केंद्रीय जांच एजेंसी ने अपनी याचिका में झारखंड हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती देते हुए Lalu Yadav की जमानत रद्द करने की मांग की है। अगर सुप्रीम कोर्ट CBI के पक्ष में फैसला सुनाता है तो आने वाले दिनों में Lalu Yadav को फिर जेल जाना पड़ सकता है। पिछले साल अप्रैल में आरजेडी सुप्रीमो को झारखंड हाई कोर्ट से जमानत मिली थी। 30 अप्रैल 2022 को उन्हें जेल से रिहा किया गया था। चारा घोटाले से जुड़े डोरंडा कोषागार मामले में वो करीब तीन साल जेल में रहे। CBI ने इसके बाद सुप्रीम कोर्ट में झारखंड हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ दरवाजा खटखटाया है। शीर्ष अदालत अब इस पर सुनवाई के लिए तैयार हो गई है। ऐसे में अगर Lalu Yadav को फिर से जेल होती है तो विपक्ष की मुश्किलें बढ़ सकती है। BJP भ्रष्टाचार के मुद्दे पर विपक्षी गठबंधन को निशाने पर लेगी। लोकसभा चुनाव के दौरान भ्रष्टाचार और परिवारवाद के मुद्दे पर विपक्ष के लिए जवाब देना मुश्किल हो सकता है। PM Modi ने अभी से ही विपक्ष पर हमला तेज कर दिया है। भ्रष्टाचार क्विट India, परिवारवाद क्विट India का नारा देकर PM Modi ने विपक्ष को बैकफुट पर ला दिया है। ऐसे में Lalu Yadav को जेल जाने के बाद विपक्ष की छवि धूमिल हो सकती है, क्योंकि विपक्ष के कई नेताओं के खिलाफ भ्रष्टाचार के मामले चल रहे हैं और कई विपक्षी नेता तो जेल में बंद हैं। ऐसे में इस कार्रवाई से विपक्ष की मुश्किलें बढ़ सकती है। 15 अगस्त के दिन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा था कि देश को तीन चीज खोखला कर रही है, जिसमें सबसे प्रमुख है परिवारवाद। लेकिन देश में कुछ राजनीतिक दल ऐसे भी हैं जिन्होंने राज्य और देश को अपनी बपौती समझ लेते हैं। लेकिन Modi Sarkar ये बात समझाती है कि राष्ट्र के सभी पुरखों को बराबर सम्मान मिलना चाहिए, लेकिन परिवारवाद प्रेमी नेताओं को ये बात समझ में नहीं आती है। दरअसल Modi Sarkar के एक फैसले से जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला तिलमिला गए हैं। उमर अब्दुल्ला का कहना है कि एक तरफ चीफ जस्टिस ने शेख अब्दुल्ला की दूरदर्शिता की तारीफ की, दूसरी तरफ सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करके शेरी नाम ही हटवा दिया। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि आप शेरी कश्मीर का नाम जम्मू कश्मीर के लोगों को दिलों से नहीं हटा सकते, भले ही उनका नाम क्षेत्र की इमारतों और परिदृश्य से हटा दिया जाए। दरअसल जम्मू कश्मीर रियासत के पहले निर्वाचित प्रधानमंत्री शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के संस्थापक और फारूक अब्दुल्ला के पिता थे, को प्यार से शेरी कश्मीर या कश्मीर का शेर कहा जाता था। जम्मू कश्मीर में कई इमारतों को उनका नाम दिया गया है, लेकिन हाल ही में सूचना और जनसंपर्क विभाग ने सरकार की आधिकारिक प्रेस विज्ञप्ति में शेरी कश्मीर इंटरनेशनल कन्वेंशन सेंटर से शेरी शब्द हटा दिया था। श्रीनगर में एक सभा को संबोधित करते हुए उमर अब्दुल्ला ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में अनुच्छेद 370 को रद्द करने के खिलाफ याचिकाओं की सुनवाई के दौरान भारत के मुख्य न्यायाधीश ने मेरे दादा और पार्टी के संस्थापक की दूरदर्शिता की प्रशंसा करने से खुद को नहीं रोक सके। उन्होंने आगे कहा कि भाजपा उनकी सहयोगी पार्टियों, केंद्र सरकार या यहाँ के प्रशासन द्वारा शेरी कश्मीर को अपमानित करने और उनका नाम हटाने के लिए प्रयासों के बावजूद सच्चाई को बहुत लंबे समय तक छुपाया नहीं जा सकता है। धारा 370 पर सुनवाई के दौरान माननीय सीजेआई ने स्वीकार किया कि शेरी अब्दुल्ला कश्मीर में कोई आम नेता नहीं थे, उनकी दूरदर्शिता को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। हालांकि Modi सरकार के अब इस नए फैसले से उमर अब्दुल्ला तिलमिला गए हैं। परिवारवादी दलों को समझना होगा कि देश सबको सम्मान देने से चलता है, अपने परिवार के महिमा मंडन से नहीं चलता है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।